गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है जनवरी 22, 2022 और हम लोग करने वाले हैं the hindu newspaper के एनालिसिस। देखिए डेट भी आज थोड़ी सी यूनिक है ना, तो मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और शुरुआत करते हैं। ब्रीफली देख लेते हैं आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं। देखिए पेज नंबर आज मैं नहीं लिख पाया क्योंकि मेरे पास समय की थोड़ी कमी थी, लेकिन वैसे आपको मैं बता दूंगा। तो पहला जो हम लोग करने वाले हैं पेज नंबर वन से है, Amar Jawan Jyoti के बारे में आपको बताऊंगा। आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और अपोजिशन वाले ट्विटर पे भर भर के सरकार को गालियां दे रहे हैं। इसके बारे में सरकार ने अपनी क्लैरिफिकेशन भी दी है, उसके बारे में हम लोग थोड़ी सी चर्चा करेंगे। हमारा जो आ, इसकी थोड़ी हिस्ट्री वगैरह के बारे में बात करेंगे, तो खैर जब आर्टिकल करेंगे तब इसके बारे में देखेंगे। अगला जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा Ocean Freight पे GST लगाएं कि ना लगाएं। सरकार कह रही है मैं GST लगाऊंगा, लेकिन जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं, जो इंपोर्टर्स हैं, वो कह रहे हैं कि हम लोग GST नहीं लगाने देंगे। उसके लिए मामला चला गया है कहां पे, सुप्रीम कोर्ट में, इसलिए थोड़ा सा चर्चा में है। इसलिए एक दो टर्म मैं आपको यहाँ पे थोड़ी आज नई बताने वाला हूँ इकोनॉमी से रिलेटेड, और जब भी कोई हमें टर्म आपको नहीं बताता हूं, मतलब न्यू वाली टर्म, उस समय वो आर्टिकल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले जो टॉपिक करेंगे वो हम लोग Root Bridge के बारे में करेंगे। इसके बारे में तो ऑलरेडी UPSC में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ईयर मुझे ध्यान नहीं, शायद 2014 या 2015 में से ही था, ऑलरेडी पूछा जा चुका है, दोबारा से न्यूज में है तो फिर से आपके लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान से देखना। अगला जो टॉपिक करेंगे हम लोग इसको Tiger Census के बारे में पढ़ेंगे, तो ये तो खैर हमेशा इंपॉर्टेंट रहता ही है। जब भी जो हमारे वल्नरेबल या जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड या फिर जो इस तरह के जो शेड्यूल वन के अंदर जो एनिमल्स होते हैं, हमारे जो स्पीसीज होते हैं, उनके बारे में कोई भी न्यूज़ कभी भी आए, अपनी नोटबुक में उसको नोट कर लिया करो, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होते हैं। और आज का editorial section India Germany relation के बारे में पढ़ेंगे। देखिए India Sri Lanka, India Pakistan, Nepal, Myanmar, USA, UK बहुत बार पढ़ चुके हैं। मेरे ख्याल से पहली बार हम लोग India Germany relation के बारे में पढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल रिलेशनशिप के हिसाब से, तो इसको ध्यान से सुनना है, नोट्स बनाने हैं। अच्छा है, छोटा है, लेकिन छोटा है तो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, छोटा है लेकिन इंपॉर्टेंट है। और एक दो Additional Topics में उसको भी थोड़ा देख लेंगे। खैर करते हैं शुरुआत, लेकिन रोज की तरह जो नया सेक्शन हम लोगों ने ऐड किया है वो है आज के दिन। आज के दिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई थी, सेकेंड एंग्लो सिख वॉर के दौरान मुल्तान को ब्रिटिश फोर्सेज ने आज के ही दिन उसको you know अधिकार में, कंट्रोल में ले लिया था। देखिए ये जो आपको दिख रहा है ना, ये पूरा सिख एम्पायर है जो कि महाराजा रंजीत सिंह के समय पे हुआ करता था। थर्टी नाइन में के बाद रंजीत सिंह जी की आ, उनके बाद जब डेथ हो गई, उसके बाद वो अलग अलग ना बंटने लगा। हो जैसा हमेशा ही होता है, मुगलों के समय में भी हुआ, मराठाओं के समय में भी हुआ। जब मेजर जो सबसे बड़ा किंग होता है जो मर जाता है, तो उसके जो नीचे छोटे जो चेले चपाटे होते हैं ना, और जो छोटे मोटे होते हैं, वो जो छोटे मोटे गवर्नर्स होते हैं, तो वो कहीं ना कहीं कंट्रोल करना शुरू कर देते हैं, तो थोड़ा सा डिस्ट्रॉय होना शुरू हो गया था। उस समय में ब्रिटिशर्स को बड़ी खास अपॉर्चुनिटी लगी। देखिए रंजीत सिंह के समय में ब्रिटिश लोगों की हिम्मत नहीं हुई <laughs> पंजाब को अनेक्स करने की, क्योंकि रंजीत सिंह जी की जो फोर्स थी ना, वो एकदम ब्रिटिशर्स के बिल्कुल बराबर हुआ करती थी, टेक्नोलॉजी वाइज भी और डिसिप्लिन वाइज भी। तो इसीलिए ब्रिटिशर्स के रिलेशन रंजीत सिंह जी के साथ बहुत जबरदस्त थे, अच्छे रिलेशन थे। लेकिन जैसे ही उनकी डेथ हुई तो ब्रिटिशर्स लोग, आपको पता ही हमेशा मौका ढूंढते थे, तो जैसे ही उनको मौका मिला उन्होंने करना शुरू कर दिया। तो फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर हुआ और फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के अंदर कई सारी चीजें उन्होंने अपने कंट्रोल में कर ली। आ, फिर सेकंड सिख वॉर हुआ। सेकंड सिख वॉर के दौरान मुल्तान का से शुरुआत हुई थी। एक्चुअली मुल्तान में ही एक गवर्नर हुआ करते थे जिनका नाम था मुलनाज, कुछ करके नाम था, हिस्ट्री में थोड़ी सी कमजोर है। तो मुलनाज उनका शायद कुछ नाम था। उन्होंने क्या किया, आ, जो सिख उस समय जो किंग हुआ करते थे उनके अगेंस्ट में रेबल, रेबल कर दिया। और उस समय जो आ, सिख जो दरबार हुआ करता था उसके अंदर जो ब्रिटिश सिटीजन हुआ करते थे, रेजिडेंट जिसको बोलते थे, उन्होंने मुल्तान के ऊपर अटैक किया और फाइनली उन्होंने मुंदराज को हरा दिया था। ठीक है, तो आज के दिन मुल्तान के ऊपर ब्रिटिशर्स का कंट्रोल हो गया था। उसके बाद जो है फाइनली देखिए जनवरी है ना, 22 ऑफ जनवरी, फिर जनरली जो है मार्च में उन्होंने पूरी तरह से पंजाब को अनेक्स करके अपने कंट्रोल में कर लिया था। तो जिस तरह से जो पंजाब का जो पूरा कंट्रोल था फाइनली वो ब्रिटिशर्स के हाथ में आ गया था। थोड़ा सा अगर आपको इस वॉर के बारे में पढ़ना है तो वो कुछ मैंने डिटेल दिया हुआ है, आपका मन करे तो पढ़ लेना। और वैसे एनसीईआरटी जब पढ़ोगे तब तो इसको पढ़ना ही है, ठीक है। और क्योंकि एनसीईआरटी से कॉपी पेस्ट कर रखा है मैंने, तो आप एनसीईआरटी पढ़ लो, इसको पढ़ लो, आपकी मर्जी है। श्रद्धा है तो पढ़ लो, नहीं है तो मत पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली न्यूज़ की। देखिए थोड़ा आपको मैं लोकेशन बता देता हूं। अगर आपने कभी इंडिया गेट पे आप गए हो दिल्ली में तो आपने वहां पे Amar Jawan Jyoti जरूर देखी होगी, है ना। आपने सैल्यूट भी मारा होगा, वहां पे फोटो वगैरह भी क्लिक किया होगा, सेल्फी वगैरह लिया होगा। तो ये Amar Jawan Jyoti है, हमेशा जलती रहती है, 24/7 जलती रहती है। तो ये तो हो गया Amar Jawan Jyoti. Amar Jawan Jyoti से जैसे ही 400 मीटर के आसपास आप जब आगे जाते हो तो ये क्या है, इसे 2019 में ही इसको इनॉग्रेट किया गया था। इसे कहते हैं नेशनल वॉर मेमोरियल। तो मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था और ऊपर वाले को किसने किया था, इंदिरा गांधी ने किया था, ठीक है। और दोनों को क्यों बनाया गया, दोनों को बनाया गया कि जो हमारे जवान शहीद हुए हैं अलग अलग बैटल्स में, उनकी याद में बनाया गया है। अगर आप कभी इंडिया गेट को ध्यान से देखना तो यहाँ पे जो है ना इसकी दीवारों के ऊपर बहुत सारे सोल्जर्स के नाम लिखे हुए हैं, है ना, वो आपने चीज देखी होगी। तो इसी को लेके जो है थोड़ा सा मामला यहाँ पे गरमरा गया है। कैसे, देखिए Amar Jawan Jyoti पे ज्योति जलती रहती है 24/7। तो अभी सरकार पता क्या कर रही है, इस ज्योति को यहां से शिफ्ट करके यहां पे लेके जा रही है, यहां पे उसको जलाने की बात चल रही है, जिसकी वजह से अपोजिशन वाले सरकार को दिन रात गाली देने में लगे हुए हैं। उनका कहना है कि आप लोग इसको किसी प्रोपेगेंडा के तहत कर रहे हो। हालांकि सरकार ने अपनी सफाई दी है, तो थोड़ा सा एक बार मामला देख लेते हैं क्या है। तो जवान ज्योति कहां जलती रहती है, अंडरनीथ द इंडिया गेट, है ना।
बहुत ही आइकॉनिक सिंबल है। दिल्ली में जाते हैं तो यहाँ डेफिनेटली आप लोग जाते ही हो। ट्रिब्यूट दिया जाता है। इंडिपेंडेंस के बाद जितने जवान हमारे शहीद हुए हैं उनको ट्रिब्यूट देने के लिए बनाया गया है। हालांकि इंडिया गेट को उस, उस समय नहीं बनाया गया था, इंडिया गेट को तो 1931 में ब्रिटिशर्स के द्वारा बनाया गया था, क्योंकि ब्रिटिशर्स की फोर्सेस में 90,000 से ज्यादा इंडियन सोल्जर्स वो शहीद हो गए थे अलग अलग बैटल्स में। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है ना, में, और उसके अलावा अफ्रीका वगैरह में बहुत सारे वॉर्स होते थे, यूरोप में वॉर्स होते थे, उनकी याद में ब्रिटिशर्स ने इंडिया गेट को बनाया था। तो इंडिया गेट तो पहले से था, लेकिन जब 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ, ठीक है, और उस समय हम लोगों ने पाकिस्तान के ऐसे छक्के छुड़ाए कि बांग्लादेश को अलग निकाल दिया। तो उस समय जो इंडिया के सोल्जर्स वहां पे शहीद हुए थे, उनकी याद में रिपब्लिक डे 1972 में इंदिरा गांधी ने Amar Jawan Jyoti को इनॉग्रेट किया था। उसके बाद से ये 24 घंटे जलता रहता है, ठीक है। पूछेगा क्या एग्जाम में आपसे, वो पूछेगा कि इसकी थोड़ी डिस्क्रिप्शन वगैरह आपसे पूछ सकता है। तो ब्लैक मार्बल प्लिंथ है ना, ये जिसके ऊपर देखिए ये प्लिंथ है जिसके ऊपर अमर जवान लिखा हुआ है, ब्लैक मार्बल प्लिंथ है, ये मार्बल का बना हुआ, ध्यान रखना, ठीक है। और ये प्लिंथ के ऊपर जो राइफल है, ये कौन सी राइफल है, ये है L one A one rifle भी आपसे पूछ सकता है। और इस राइफल के ऊपर क्या है, ये जो है हेलमेट है, ठीक है, और ये उल्टा लटका हुआ है। और इसी प्लिंथ के आसपास आपको चार कलश दिखाई देंगे। देखिए पहला ये है, दूसरा ये है, दो पीछे की तरफ रखे हुए हैं, चार कलश होते हैं, ठीक है। और इन कलश में ही लगातार आग जलती रहती है। एक समय में एक ही कलश में जलती है, मतलब ऐसा नहीं कि दो हर समय चारों में जलती रहती है, नहीं, एक समय में एक। लेकिन जो कोई खास ओकेजन होते हैं जैसे रिपब्लिक डे वगैरह हुआ, इंडिपेंडेंस डे हुआ, तब चारों को जला दिया जाता है, ठीक है। 2006 से पहले इनको सप्लाई, अभी आग जलती कैसे है, इसको जलाया जाता था एलपीजी सिलेंडर से, ठीक है। तो एक वन पॉइंट मतलब डेढ़ दिन चलता था वो सिलेंडर लगभग one one and half day, तो उसके बाद उसको चेंज कर दिया जाता था। लेकिन 2006 के बाद हम लोगों ने एलपीजी सिलेंडर को रिप्लेस कर दिया। देखिए एलपीजी सिलेंडर अपने आप में ब्लास्ट भी हो सकता है भाई, कुछ नहीं कह सकते। तो हम लोगों ने एक पीएनजी मतलब पाइप नेचुरल गैस से इसको रिप्लेस कर दिया। तो ये तो थोड़ा सा इसके बारे में था Amar Jawan Jyoti के बारे में, ठीक है। और अब बढ़ते हैं आगे। तो Amar Jawan Jyoti देखिए थोड़ा सा आपको मैं बताता चलूं कि जो इंडिया गेट है ना, ये ब्रिटिश सिंबल्स है, है ना, ब्रिटिश ब्रिटिशर्स की निशानी है, इंडिया की निशानी थोड़ी ना है। तो आज भी हम लोग इंडियन पार्लियामेंट की बात करते हैं तो इंडियन पार्लियामेंट भी ब्रिटिशर्स ने बनाया था, इंडिया गेट भी ब्रिटिशर्स ने बनाया था, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो इंडिया में ब्रिटिशर्स बना के गए हैं जिसको आज भी हम लोग संभाल के रखते हैं। तो ये इंडिया की जो कॉलोनियल एरा है ये उस कॉलोनियल एरा का सिंबल है और इंडिपेंडेंस के बाद हम लोगों को इनसे दूर होना चाहिए। देखिए दुनिया में बहुत सारी ऐसी कंट्री हुई जहां पे ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था या दूसरी कॉलोनियल पावर्स का। आजादी के बाद उन सभी कंट्री ने अपने कॉलोनियल पास्ट को, जो डार्क पास्ट था, उसको लगभग रिप्लेस कर दिया। इंडिया एक ऐसा कंट्री है, इंडिया पाकिस्तानी कुछ कंट्री है जहां पे आज भी ब्रिटिशर्स की लेगेसी को हम लोग संभाल के रखते हैं। ये कोई सही लेगेसी थोड़ी है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने हम लोगों को पूरा एक्सप्लोइट ही किया है ना। तो थोड़ तो हम लोगों ने क्या किया 2019 में Amar Jawan Jyoti से 400 मीटर दूर एक और हम लोगों ने नेशनल वॉर मेमोरियल बनाया। अब ये देखिए सरकार क्या कह रही है। सरकार कह रही है कि देखिए 1971 के वॉर के बाद कई सारे वॉर हुए, है ना, कारगिल वॉर हुआ और भी बहुत सारी लड़ाइयां छोटी मोटी होती रहती हैं, राइट। और जैसे पुलवामा अटैक के बाद हम लोगों ने वहां पे स्ट्राइक किया था, वो सारी सारी चीजें हैं। तो बहुत सारे सोल्जर्स मारे गए, शहीद हुए, लेकिन उनके नाम इंडिया गेट के ऊपर नहीं लिखे हुए हैं। लेकिन जो नया वॉर मेमोरियल हम लोगों ने बनाया है, यहाँ पे सभी के नाम लिखे हुए हैं जो कि 1947 के बाद जितने भी शहीद हुए हैं, चाहे वो 1971 वाले भी क्यों ना हो, सभी के लिखे हुए हैं। तो इनका कहना है कि जो नया वॉर मेमोरियल है ये ज्यादा अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करता है हमारे सैनिकों की शहादत को, rather than the India Gate. और इंडिया गेट तो वो सिंबल है ना कॉलोनियल पास्ट का, तो उससे थोड़ा सा दूर हटना चाहिए। अब एक चीज आपको बताता हूं, महात्मा गांधी जी तो अहिंसा के पुजारी हुआ करते थे, अहिंसा के संदेश देते थे। उन्होंने भी ये कहा था कि आजादी के बाद ब्रिटिश पार्लियामेंट को बम से उड़ा देना चाहिए। आप समझ सकते हो, गांधी जी ने यह कहा था कि पार्लियामेंट को बम से उड़ा दो। क्यों? क्योंकि ये ब्रिटिश पास्ट का, हमारे एक्सप्लोइटेशन का सिंबल है। बिल्कुल है भी, कहीं ना कहीं मैं इस बात को जरूर मानता हूं, ठीक है। तो इसीलिए भी थोड़ा इसको हटाया गया और और भी कई सारे रीजंस हैं। खैर, तो इसको क्यों बनाया गया, क्या बनाया गया, 1961 से ही इसके बारे में चर्चाएं हो रही थी, लेकिन पिछली सरकारों ने कोई ऐसा डिसीजन लिया नहीं था, लेकिन फाइनली वो इस प्रेजेंट सरकार ने ले लिया है। थोड़ा सा अगर इसका स्ट्रक्चर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे जो है चार सर्कल बने हुए हैं इस तरह से। तो सो सबसे पहले वाला सर्कल है, इसे कहते हैं रक्षा चक्र, ठीक है, सर्कल ऑफ प्रोटेक्शन। दूसरा जो चक्र होता है सेकंड वाला, इसे कहते हैं त्याग चक्र, सर्कल ऑफ सेक्रीफाइस। तीसरा जो चक्र होता है उसे कहते हैं वीरता चक्र, ठीक है, सर्कल ऑफ ब्रेवरी। और जो सबसे अंदर वाला सर्कल है जो आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है, इसे कहते हैं अमर चक्र, ठीक है, सर्कल ऑफ इमोर्टैलिटी। और यहीं पे जो है वो ज्योति हर समय जलती रहती है। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी जो इंडिया गेट पे यानी कि यहाँ पे जो Amar Jawan Jyoti थी उसको अभी इसके साथ मर्ज कर देंगे।
ठीक है, दोनों को मर्ज करके अभी सिर्फ एक ही ज्योति जला करेगी। हालांकि 2019 के बाद जितनी भी रिपब्लिक डे हो या इंडिपेंडेंस डे हो, मोदी जी कभी भी Amar Jawan Jyoti पे जाके माथा नहीं टेकते हैं भैया, वो यहीं पे जाके माथा टेकते हैं। लेकिन हमारे इंडियन पॉपुलेशन की साइकोलॉजी में, साइकी में ये Amar Jawan Jyoti इतना ज़्यादा रमा गया है ना, मतलब इतना इतना ज़्यादा इसके लिए हमारे लिए रिस्पेक्ट है ना। अभी भी ये जो नया हम लोगों ने बनाया है ना, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो नहीं पाया। अभी भी लोग इंडिया गेट पे ही ज़्यादातर जाते हैं। मैं तो कभी कभार रात को आ, समय मिलता है, खासकर समर्स में, रात को दो बजे तीन बजे डिनर विनर करके कभी मूड करता है तो इंडिया गेट आराम से घूम के आते हैं। अगर आप कभी जाओ रात को, वहाँ पे बहुत बढ़िया माहौल रहता है। अभी तो खैर कोविड के समय में इतना नहीं है, लेकिन कोविड से पहले रात को दो बजे तीन बजे बारह बजे जब भी जाते बहुत बढ़िया माहौल रहता था। आइसक्रीम वगैरह खाते थे, बहुत बच्चे फैमिली के साथ फैमिली घूमने आती थी, बहुत ज़बरदस्त माहौल रहता था। खैर आप भी कभी जाओ तो थोड़ा जाके देख सकते हो। तो यही था इसके बारे में। आप अपने विचार बता सकते हो, क्या ये सरकार का मूव सही है नहीं है। अपोजिशन वाले कहते हैं कि सरकार हिस्ट्री को रिमूव करना चाहती है और वो सारी की सारी चीज़ें हैं। सरकार कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, वो सारी की सारी आपको पता ही है, इधर उधर के आर्गूमेंट चलते ही रहते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। अगली जो न्यूज़ है वो आती है दोस्तों GST को लेके। देखिए GST कहाँ इंट्रोड्यूस हुआ, कब इंट्रोड्यूस हुआ, GST के प्रोविजंस क्या है, वो मैं नहीं करवाने वाला हूँ क्योंकि वो टॉपिक भी नहीं है, वो सेपरेट हम लोग करेंगे कभी। बात आती है Ocean Freight की। Ocean Freight मतलब जो हम लोग जहाज़ों के थ्रू इंपोर्ट करते हैं ना सामान, मान लो हम लोगों ने यूएई से कुछ मंगवाना है तो वो जहाज के थ्रू ही आता है Ocean Freight. तो Ocean Freight के ऊपर GST लगाया जाए कि ना लगाया जाए, इसके बारे में जो है क्वेश्चन मार्क है। गुजरात हाई कोर्ट ने इसके बारे में कुछ आ, अपना डिसीजन सुनाया था, जिसके अगेंस्ट में अभी सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई हुई है। मामला क्या है वो मैं थोड़ा आपको बता देता हूं। देखिए GST तब लगाया जाता है जब कोई सामान इंडिया में प्रोड्यूस हुआ हो, उसकी सर्विसेज इंडिया में ही दी जा रही हो, ठीक है, इंडिया में ही उसको कंज्यूम किया जा रहा हो, तब GST बेसिकली लगाया जाता है। बाहर से अगर कोई सामान हम लोग मंगवाते हैं उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी लगती है, ठीक है, इंपोर्ट ड्यूटी उसके ऊपर हम लोग लगाते हैं। अगर यहां से कोई चीज हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं बाहर की तरफ, उसके ऊपर सरकार एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाती है। GST अलग है। Are getting this point? अब यहां पे एक चीज समझिए आप, मान लो आप कोई, देखिए अलग से मैं समझा देता हूं, आप हो मान लो, ठीक है, ये है मिस्टर राम और यहां पे जो है मिस्टर जॉन, ठीक है। अब मिस्टर राम जो है वो दिल्ली में बैठे हैं और इन्होंने यूएसए से मिस्टर जॉन से कोई सामान मंगवाना है, ठीक है। अब वो सामान कैसे आएगा? वो शिप के थ्रू आएगा डेफिनेटली। तो ये क्या करते हैं, मिस्टर राम क्या करते हैं, मिस्टर श्याम से सामान ऑर्डर करते हैं, लेकिन मिस्टर सॉरी मिस्टर जॉन से सामान ऑर्डर करते हैं, लेकिन मिस्टर जॉन जो है डायरेक्टली राम को नहीं भेजते हैं, ये किसी थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। इस थर्ड पार्टी क्या करती है, ये शिपिंग जो भी चार्जेस होते हैं ट्रांसपोर्टेशन वगैरह के, उस सब का कॉन्ट्रैक्ट ले लेती है।
तो ये जितनी भी ट्रांजैक्शन हो रही है किसके किसके बीच में हो रही है, ये मिस्टर जॉन के बीच में हो रही है और थर्ड पार्टी के बीच में हो रही है। फाइनली ये दोनों आपस में पैसे का लेन देन करते हैं और वो सामान जो है वो मुंबई दिल्ली पे पहुंच, मतलब दिल्ली नहीं, मतलब सॉरी यहाँ पे मुंबई रिप्लेस कर लो क्योंकि पोर्ट के ऊपर जाएगा, ठीक है, तो वो मुंबई पहुंचेगा। मुंबई में जो है मिस्टर श्याम उसको रिसीव कर सकते हैं। इस तरह का प्रोविजन होता है। अब आप एक चीज देखिए, मिस्टर जॉन तो इंडियन नहीं है और ये थर्ड पार्टी है ये भी इंडियन पार्टी नहीं है, ये भी विदेशी पार्टी है, तो दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ। इंडिया में इसका जीएसटी क्यों ले रहे हैं, ये जो है थोड़ी सी सोचने की बात है और इसीलिए मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, ठीक है। अब थोड़ी सी डिटेलिंग पे जाते हैं। डिटेलिंग कुछ इस तरह से है कि एक चीज होती है जिसे कहते हैं cost insurance and freight, CIF। ये नया नया चीज है बिल्कुल। इसमें होता क्या है, तो जो मिस्टर जॉन सामान किसको भेज रहे हैं, मिस्टर राम को। अब मुंबई पोर्ट से पहुंचने से पहले जो भी खर्चा आएगा, उस ट्रांसपोर्टेशन का जो भी खर्चा आएगा, जो भी उसके ऊपर टोल टैक्स लगेगा, कुछ भी होगा, उस इवन उसकी प्रोटेक्शन और उस पर जो काम करने वाले लोग हैं शिप पे, उनका दाना पानी खाना खर्चा सब कुछ वो मिस्टर जॉन पे करते हैं। Everything is paid by mister John. लेकिन जब वो सामान मुंबई पोर्ट के ऊपर आ जाएगा तब सारे के सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिस्टर राम की होती है। इस सिस्टम को कहते हैं कोस्ट इंश्योरेंस एंड फ्रीट और यह सिर्फ और सिर्फ तभी लागू होता है जब कोई सामान वाटर के थ्रू आता है, ठीक है। Are you getting this point? इसे कहते हैं CIF। अब देखिए सर, अब राम का यह कहना है कि भैया मेरे साथ तो कोई अग्रीमेंट है ही नहीं, सारा अग्रीमेंट जो है वो फॉरेन पार्टीज के बीच में है, चाहे वो इंपोर्टर हो चाहे वो एक्सपोर्टर हो, तो आप मेरे से जीएसटी क्यों चार्ज कर रहे हैं जब ऑलरेडी आप मेरे से कस्टम ड्यूटी चार्ज कर रहे हो, वो तो कर ही रहे हो ना आप लोग, तो मेरे से जीएसटी क्यों ले रहे हो? तो ये तो डबल काउंटिंग हो गया, आप मेरे से डबल टाइम टैक्स क्यों ले रहे हो? क्योंकि जीएसटी का एकमात्र पर्पस यही तो था कि टैक्स सिस्टम को सिंपल बनाना है, डबल टैक्सेशन को you know खत्म करना है, लेकिन यहां तो डबल टैक्सेशन फिर से हो रहा है। तो जब ये जोन जो है सामान भेजते हैं यूएसए से, सारा खर्चा वर्चा निकाल के, वो जितना भी खर्चा है ना वो बाद में उस प्रोडक्ट के प्राइस में जोड़ दिया जाता है। तो मिस्टर राम अगर यहां पे भी जीएसटी देंगे तो इसको तो डबल खर्चा देना पड़ जाएगा। कस्टम ड्यूटी अलग से देंगे जो कि उस सामान के टोटल प्राइस के ऊपर होता है, जीएसटी अलग से देंगे जो कि उस सामान के फिर से टोटल प्राइस के ऊपर होता है। तो ये तो डबल टैक्सेशन हो गया ना, और डबल टैक्सेशन अलाउड नहीं है, इसीलिए मामला पूरा सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो मिस्टर राम कह रहे हैं कि भैया मैं दो दो बार टैक्स नहीं दूंगा, या तो मेरे से जीएसटी ले लो या मेरे से कस्टम ड्यूटी ले लो। और और सुनिए आप, जब वो सामान मुंबई पहुंच जाता है, मान लो उस मुंबई वाले सामान को आना है दिल्ली, तो उसको तो कई स्टेट से गुजरना पड़ेगा। और जब भी इंडिया में सामान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गुजरता है, जाता है, ट्रांसपोर्ट होता है, तो उसके ऊपर आईजीएसटी भी लगता है।
आईजीएसटी भी लगता है। तो मिस्टर राम तो बेचारा टैक्स देते ही उसकी जिंदगी निकल जाएगी। पहले वो कस्टम ड्यूटी देगा, फिर वो जीएसटी देगा, फिर वो आईजीएसटी भी देगा, और अल्टीमेटली क्या होगा, सामान महंगा हो जाएगा, क्योंकि जितना ज्यादा टैक्स लगता रहेगा सामान महंगा होता रहेगा। तो इससे कस्टमर को भी नुकसान है क्योंकि सामान महंगा मिलेगा, और राम को भी नुकसान है क्योंकि इसको डबल डबल टैक्स पे करना पड़ता है, है ना। ये सारे का सारा मामला इस समय सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। इसके ऊपर क्या सुप्रीम कोर्ट डिसीजन लेता है वो हम लोग देखेंगे। पहले पहले वैसे गुजरात हाई कोर्ट बोल चुका है ये इलीगल है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, लेकिन सरकार के अपने आर्गुमेंट है। सरकार का कहना है कि देखिए भाई, अल्टीमेटली देखिए मैं मानता हूं कि कॉन्ट्रैक्ट जो है फॉरेन पार्टीज के बीच में है, ये बात मैं मानता हूं, लेकिन अल्टीमेटली सामान तो राम ही रिसीव कर रहा है ना, और राम, राम तो इंडियन है, इसीलिए उसको जीएसटी देना पड़ेगा। राम कहता है भैया ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं नहीं पे करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैं कस्टम ड्यूटी दे रहा हूं और आईजीएसटी भी दे रहा हूं। तो ये पूरे का पूरा मामला थोड़ा सा यहाँ पे फंसता है। लेकिन ये सारी की चीज़ों को अंडरस्टैंड करने के लिए पहले आपको जीएसटी के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। हमारे यहाँ पे सेंट्रल जीएसटी अलग से होती है, स्टेट जीएसटी अलग से होती है और आईजीएसटी अलग से होती है। आईजीएसटी तब लागू होती है जब इंडिया में कोई सामान एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर एंट्री करता है, तो बॉर्डर के ऊपर जो है आईजीएसटी लिया जाता है, ठीक है। तो ये जब थोड़ी थोड़ी बेसिक चीज़ें आपको पता होंगी ना, तभी जो है इकोनॉमी के आर्टिकल्स भी आपको समझ में आएंगे। Are you getting this point? चलिए आगे बढ़ते हैं। समझ में आया होगा तो ठीक है, नहीं आया होगा तो और भी ठीक है, क्योंकि पहले आप इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट अपने बेसिक कवर कर लीजिए। खैर आगे बढ़ते हैं। अगली जो न्यूज़ आती है देखिए, वो आती है यूनेस्को से। ऑलरेडी यूपीएससी में यहां से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये देखिए, ये है एक ब्रिज है, कितना शानदार ब्रिज है। ये देखिए, ये देखिए लोग यहाँ पे सेल्फी ले रहे हैं, है ना, ये मोहतरमा यहाँ पे नहा रही हैं। तो ये है एक ब्रिज, और ये कोई आम ब्रिज नहीं है, ये कोई कंक्रीट का ब्रिज नहीं है। ये जो ब्रिज है ना, वो पेड़ों से बनाया गया है, ठीक है, रबड़ के पेड़ से बनाया गया है। तो रबड़ के पेड़ की जो छाल होती है, जो उसकी टहनियां वगैरह होती है ना, उनको आपस में जोड़ के बांध के, जैसे हम लोग स्वेटर बनाते हैं ना, जर्सी स्वेटर बनाते हैं, हमारी मम्मी बनाती हैं, उसी तरह से इनकी जो जड़ होती है ना, रूट्स, उन रूट्स को आपस में एंटेंगल करके ये ब्रिज बनाया गया है। है ना, जबरदस्त चीज। और एक ब्रिज को बनाने में लगभग 40 से 50 साल लग जाते हैं। थोड़ा थोड़ा होता है ना, है ना। अब ये जड़ें एकदम से बड़ी थोड़ी होती हैं, तो धीरे धीरे उनको बुनते रहते हैं और धीरे धीरे 40-50 साल में पूरा ऊपर ब्रिज बन जाता है। और एक बार अगर ये ब्रिज बन गया तो इसकी एज पता कितनी होती है? 400 से 500 साल तक एक ब्रिज रह सकता है। इतनी ज्यादा जबरदस्त इसकी लाइफ होती है। और 40 से 50 लोग एक समय इस पे गुजर सकते हैं, स्ट्रोंग होता है, लोग इसके ऊपर बाइक लेके जाते हैं। Are you getting this point? तो इतना यूनिक है ये, दुनिया में इस तरह की चीज कहीं और मिलती नहीं है। और इसीलिए हम लोग डिमांड कर रहे हैं कि इसको यूनेस्को हेरिटेज का टैग दे दिया जाए।
मेघालय में यह पाया जाता है, खासकर जो खासी और गारो ट्राइब्स होती हैं ना, उनके द्वारा यह बनाया जाता है। और मेघालय जो मतलब उनकी जो लोकल जो ट्राइबल लैंग्वेज है उसमें बोला जाता है इसको जिंकेंग जरी। ये आपको नाम याद रखना है, ठीक है, Prelims में पूछा जाएगा आपसे। और वैसे इसको कहा जाता है लिविंग Root Bridge, क्योंकि ये जो है अभी भी लिविंग है, वो डेड ब्रिज नहीं होता है। और रबड़ फिग ट्री का बनाया जाता है, जिसका साइंटिफिक नेम जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, रहेगा दिमाग में। छोटे ब्रिज को बनाने में 10 से 15 साल लगते हैं, बड़े ब्रिज को बनाने में 40 से 50 साल लग जाते हैं। 500 साल तक सस्टेन कर सकता है, 40 से 50 लोग इसके ऊपर जा सकते हैं। खासी और जयंतिया ट्राइब, गारो खासी जयंतिया के द्वारा ये ज़्यादातर बनाया जाता है, ठीक है। हेरिटेज साइट का अगर टैग इसको एक बार मिल जाएगा तो बहुत सारे बेनिफिट होंगे। पहली बात तो टूरिज्म अपॉर्चुनिटी यहाँ पे जनरेट होगी। मैं मेघालय 2-3 बार जा चुका हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं यहाँ पे नहीं जा पाया क्योंकि मैं ज़्यादातर सिटी में ही रहता था, मौका भी नहीं मिला और you know ध्यान भी नहीं रहा। खैर, लेकिन जब इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिल जाएगा, इसको वो टैग मिल जाएगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे इसको देखने के लिए आएंगे, है ना। आजकल इंडिया में बहुत सारे ब्लॉगर्स घूमते रहते हैं कैमरा हाथ में लेके, इंस्टाग्राम का भैया ट्रेंड है, तो इंस्टाग्राम पे लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक लेने के लिए डेफिनेटली यहाँ पे जाएंगे। तो उससे होगा कि यहाँ के जो लोकल लोग हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, है ना, वहाँ का थोड़ा इकोनॉमिक जो है स्टैंडर्ड वो इंप्रूव होगा, और ऊपर से इसको प्रिजर्व भी किया जा सकता है। जब किसी चीज़ को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिलता है ना, तो गवर्नमेंट भी एक्स्ट्रा स्टेप लेती है उसको कंजर्व करने के लिए। और जब ये इतना यूनिक है तो भैया ये रिकॉग्निशन डिजर्व करता है। जब मेहनत करते हो तो रिजल्ट डिजर्व करते हो ना। तो जब ये लोग इतनी मेहनत करते हैं, इतना यूनिक तरीके से इसको बनाते हैं, तो इनको एक जो रिकॉग्निशन भी मिलेगा, है ना। तो ये भी बहुत बढ़िया चीज़ है। तो ये थोड़ा सा वर्ल्ड हेरिटेज साइट वगैरह के बारे में आपको ये पता होना चाहिए था। कमेंट सेक्शन में बताइए कि इंडिया में कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं टोटल। अभी कुछ नई ऐड हुई थी वो भी बताइए, उनका नाम बताइए। और एक क्वेश्चन आपको ये बताना है कि इंडिया में एक मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2016 में, ठीक है, दोबारा से भी पूछा जा सकता है 2022 या 2023 में, कुछ नहीं कह सकते भैया, 5-7 साल के बाद रिपीटेड हो जाते हैं क्वेश्चन यूपीएससी में कई बार। तो बताइए इंडिया में कौन सी मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, या वेट करूंगा। और लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरे ध्यान आया चीज़, बहुत सारे बच्चों ने मुझे बर्थडे विश किया था, तो सभी को बहुत बहुत thank you. देखिए थोड़ा डिले हो गया लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। और कल हमारे एक स्टूडेंट हैं स्वाति, उनका नाम था, उनका बर्थडे था कल 21 तारीख को, तो उनको भी थोड़ा सा बिलेटेड हैप्पी बर्थडे आप भी कर सकते हो। और बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बढ़िया बढ़िया विशेष सही आप सभी की। अच्छा बर्थडे रहा मेरा कुल मिला के। खैर घर पे ही सेलिब्रेट किया, केक वगैरह काटा, गाजर का हलवा बनाया, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें। बाहर नहीं ज़्यादा जा सकते थे क्योंकि कोविड वगैरह की वजह से। खैर आगे बढ़ते हैं। All set for tiger count at the Bandipur Nagarhole. ये टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? ये है कर्नाटका के अंदर। तो एक चीज़ आपको बता दो कि इंडिया में जो Tiger Census होता है, ठीक है, वो 4 साल में एक बार होता है। जैसे हमारा पॉपुलेशन सेंसस कितने साल में होता है? 10 साल में होता है, लेकिन Tiger Census 4 साल में होता है। 2006, 2010, 2014 और 2018 में ऑलरेडी हो चुका है। तो अभी हम लोग जो करेंगे ये हमारा फिफ्थ रहने वाला है, ठीक है। और इसके लिए जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी हम यूज करने वाले हैं, खैर वो 2018 में भी यूज की थी, उसे कहा जाता है एम स्ट्रिप्स। एग्जाम में ये ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एम स्ट्रिप जो है एक मोबाइल ऐप है, और ये मोबाइल ऐप क्या करती है ना, ये रियल टाइम में टाइगर्स को ट्रैक करती है। देखिए हमारे टाइगर रिजर्व वगैरह के अंदर बहुत सारे ऑफिसर्स होते हैं जो कि सेंसस के काम में लगे रहते हैं, तो हर किसी के मोबाइल में, डिवाइस में ये ऐप एप्लीकेशन डाउनलोड होती है। तो जैसे ही उनको कहीं किसी टाइगर का पग मार्ग दिखाई देता है या कोई टाइगर दिखाई देता है, वो तुरंत जो है ऐप के अंदर अपडेट करते रहते हैं, जिससे उस एरिया में पाए जाने वाले सारे टाइगर्स की पॉपुलेशन हम लोग रियल टाइम में कैलकुलेट कर सकते हैं। इसे कहते हैं एम स्ट्रिप्स, ठीक है, monitoring system for tigers intensive protection and ecological status, ठीक है, ये ऐप है। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग कैमरा ट्रैप भी करते हैं। इवन 2018 में इंडिया में जो Tiger Census किया गया था ना, उसके लिए हम लोगों ने पता है कि एक सौ वन फोर्टी वन डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे छब्बीस हजार आठ सौ अड़तीस कैमरे लगाए थे, ठीक है। ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है, ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है सबसे ज्यादा साइट पे सबसे ज्यादा कैमरा लगाने का। आप ये समझ सकते हो कि जब 2022 में, 2023 में जो सेंसस होगा उस पर हम लोग कितने ज़्यादा कैमरे और कितनी ज़्यादा लोकेशंस पे कैमरे लगाएंगे, ठीक है। तो वर्ल्ड रिकॉर्ड तो खैर हम बनाने में हम लोग सबसे तेज़ रहते ही हैं। और 2019 के मैं आपको बता दूं, इंडिया में टोटल टाइगर जो पॉपुलेशन थी वो लगभग 3000 के लगभग थी। दुनिया का 70 से 75% टाइगर पॉपुलेशन इंडिया में ही है। और सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? मध्य प्रदेश, कर्नाटका, उत्तराखंड और महाराष्ट्र, ये चार स्टेट हैं टॉप वाले, आपको याद रखना है ना। मध्य प्रदेश का जो पेंच सेंचुरी है, मतलब पेंच जो टाइगर रिजर्व है, और केरला का जो पेरियार टाइगर रिजर्व है, दोनों न्यूज में आजकल, ठीक है, ये बेस्ट मैनेज टाइगर रिजर्व है। दोनों न्यूज में क्यों है? पेंच टाइगर रिजर्व में एक टाइग्रेस हुआ करती थी जिसका नाम था, उसको कहते थे कोलर वाली। कोलर वाली बहुत फेमस रही हैं, बहुत पॉपुलर रहे हैं भैया। अट्ठाईस उनतीस बच्चों को इन्होंने जन्म दिया है। और पेरियार टाइगर रिजर्व तो वैसे भी न्यूज़ में है क्योंकि वो डैम को लेके वहाँ पे बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है, राइट, मुल्ला पेरियार डैम। तो दोनों चीज़ें न्यूज़ में चल रही हैं, तो ये भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। थोड़ा गूगल कर लोगे तो विकीपीडिया वगैरह पे आपको कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी, तो वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा तो नागरहोल और बांदीपुर टाइगर रिजर्व से हम लोग सेंसस की शुरुआत करने वाले हैं, उसके बाद हम लोग दूसरे सेंसस भी करेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आज के एडिटोरियल सेक्शन पे। आज का एडिटोरियल सेक्शन है इंडिया जर्मनी के रिलेशनशिप के बारे में है। थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए इंडिया का एक वॉरशिप था, मतलब है अभी भी, जिसका नाम है बेन्स। तो इसने क्या किया, जर्मनी से निकला। जर्मनी से निकलने के बाद ये मेडिटेरेनियन ओशन में इसने एंट्री किया। मेडिटेरेनियन ओशन में इसने अपने नाटो के दोस्तों के साथ जो है एक एक्सरसाइज किया जिसे कहा गया सी गार्जियन। उसके बाद यह रेड सी को क्रॉस करता हुआ, ठीक है, सोमालिया वाली कोस्ट पे आया और यहाँ पे अरेबियन सी के अंदर इसने एक और एक्सरसाइज किया जिसे कहते हैं अटलांटा, ठीक है। अटलांटा को एक्सरसाइज करने के बाद ये इंडियन ओशन से होता हुआ, ठीक है, और उसके बाद जो है मलक्का स्ट्रेट से होता हुआ, साउथ चाइना सी से होता हुआ कहाँ गया, जापान गया, ठीक है, निकल गया जी जापान। जापान के बाद ये जो है साउथ कोरिया में गया और साउथ कोरिया से अब ये वापिस आ रहा है। वापिस आते हुए क्या किया इसने, ये थोड़ा थक गया था तो इन्होंने क्या किया, मुंबई में चले गए, ठीक है। मुंबई में थोड़ा रेस्ट फरमाया, रेस्ट फरमाने के बाद ये वापस जो है रेड सी से होते हुए कहाँ जाएंगे, जर्मनी में जाएंगे। तो ये तो थी इसकी यात्रा, ठीक है। ये आप इसकी फोटो भी यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो, इनका हम लोग स्वागत कर रहे हैं। अब ये पूरे का पूरा मामला यहाँ पे बनता है, इसलिए थोड़ा न्यूज़ में भी है। और जब न्यूज़ में ये है और ये जर्मनी का है, देखिए जर्मनी इस तरह की एक्टिविटी काफ़ी कम करता है, आप लोग काफ़ी कम सुनने को मिला होगा। यूएसए करता रहता है, यूके भी कर देता है आजकल तो, ऑस्ट्रेलिया भी कभी कभार कर लेता है, लेकिन जर्मनी इस तरह की एक्टिविटी पहली बार कर रहा है। पहली बार इन द सेंस कि वैसे तो करता रहता है, लेकिन इंडिया के हिसाब से वो पहली बार इस तरह की एंगेजमेंट हम लोग उनके साथ कर रहे हैं, इसलिए हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए कि जर्मनी का जो नेवी फ्रीगेट था बेरेंस एफ टू वन सेवन इसका नाम है, इक्कीस जनवरी को कल वो मुंबई में आया था। अब देखिए इसका सिग्निफिकेंस क्या है, मतलब सिग्निफिकेंस हम लोग यहाँ पे इंडियन ओशन के सिग्निफिकेंस की बात भी कर सकते हैं, हम यहाँ पे इंडो पैसिफिक के सिग्निफिकेंस की बात भी कर सकते हैं, हम यहाँ पे इंडिया के ओवरऑल सिग्निफिकेंस की बात भी कर सकते हैं। देखिए दुनिया चेंज हो रही है, पहले जो वर्ल्ड ऑर्डर था वो ज़्यादातर यूरोप और अमेरिकन के डोमिनेंस में हुआ करता था, तो वो चीज़ एजेंडा डिसाइड करते थे। लेकिन आजकल चाइना का जब से एंगल आ गया है तो उनकी थोड़ी सी हालत ख़राब हो गई है, है ना, क्योंकि जो पिछले वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद से जो भी सिस्टम चल रहा था वो डिस्टर्ब हो गया कहीं ना कहीं चाइना की वजह से, और रशिया भी काफ़ी अग्रेसिव हो रहा है टाइम टू टाइम। तो आज के समय में जो वर्ल्ड पावर्स हैं, यूरोप, अमेरिका वगैरह, इनका शिफ्ट कहाँ पे हो गया है, इंडो पैसिफिक रीजन में हो गया है। तो जर्मनी भी एक रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर चाहता है और उस रूल को चाइना डिस्टर्ब कर रहा है, इसलिए वो दिखाना चाहता है कि भैया हम भी प्रेजेंट हैं, अभी हम जिंदा हैं। जैसे वो मूवी थी ना, वेलकम मूवी में वो करते हैं अभी हम जिंदा हैं, तो जर्मनी भी ये दिखाना चाहता है कि भैया अभी हम लोग हैं, क्योंकि जर्मनी ये चाहता है कि दुनिया में जो भी ट्रेड होती है वो ओपन ट्रेड होनी चाहिए, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन होना चाहिए, कोई रोक टोक नहीं होना चाहिए, जैसा खासकर साउथ चाइना सी में है ना। साउथ चाइना सी में चाइना कहता है कि जो भी शिप साउथ चाइना सी से आएंगे मेरे से परमिशन लेके आइए। भैया आप कौन होते हो परमिशन देने वाले, साउथ चाइना सी आपका थोड़ी है। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो आजकल हो रही हैं, जिसकी वजह से फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को थोड़ा सा डेंजर यहाँ पे हो रहा है। और इंडिया तो भैया मैरीटाइम पावर हाउस है ही, तो इंडियन जब हम लोग इंडो पैसिफिक की बात करते हैं तो इंडिया को इग्नोर किया नहीं जा सकता। इंडिया सेंटर पॉइंट में है, ठीक है। इंडो ओशन देखिए, ये है इंडियन ओशन, ये है पैसिफिक ओशन, तो भैया इंडिया सेंटर में है बिल्कुल, तो इंडिया को कोई भी इग्नोर नहीं कर सकता आज के समय में। और दुनिया का 65% पॉपुलेशन तो है जो इंडो पैसिफिक रीजन में ही रहता है। दुनिया के जो 33 मेगा सिटीज हैं, सबसे बड़ी बड़ी सिटीज है, उसमें से 20 तो जो है वो इंडो पैसिफिक रीजन में ही है। दुनिया का 62% जीडीपी जो है वो इंडो पैसिफिक रीजन में है। 46% जो वर्ल्ड का ट्रेड होता है वो इंडो पैसिफिक से होता है। दुनिया के जो टोटल ग्रीन हाउस गैस का एमिशन होता है 50% से ज्यादा इंडो पैसिफिक रीजन में होता है, जो मतलब इसके आसपास की जो कंट्री होती हैं। और जर्मनी का 20% से ज्यादा ट्रेड वो इंडो पैसिफिक रीजन में होता है।
तो इंडो पैसिफिक रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है यूरोप के लिए तो है ही, जिसमें जर्मनी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करता है। इसीलिए जर्मनी जो है वो इंडिया के साथ अपने रिलेशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहता है और यही कारण है कि मुंबई में इस समय उनका जो ये फ्लीट था वो यहाँ पे रुका था। और जब हम लोग इंडिया और जर्मनी के रिलेशन के बारे में बात करते हैं तो उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। हालांकि हमारा ट्रेड रिलेशन इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, 1.3 बिलियन यूरो का ही है। इसमें से जो 90% की जो हमारी ट्रेड होती है वो क्लाइमेट चेंज के आसपास ही घूमती है, ठीक है। मतलब कमोडिटीज की ज़्यादा हम लोग ट्रेड करते नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे अच्छे रिलेशनशिप है। सबसे बड़ी बात तो दोनों कंट्री जो है वो डेमोक्रेसी है, है ना, उसकी वजह से भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। बहुत सारे लोग इंडिया के जो है जर्मनी में रहते भी हैं। इंडिया जर्मनी जो है अभी इसी साल जी सेवन की प्रेसिडेंसी उसके पास होगी, तो इंडिया यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। उसके बाद जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है वो इंडिया के पास आने वाली है, तब भी हम लोग कोलैबोरेट करेंगे। जी ट्वेंटी में ग्लासगो में जो भी बातें हम लोगों ने की थी, जर्मनी के साथ हम लोग कोलैबोरेशन कर रहे हैं। तो क्लाइमेट चेंज में आज के समय में इंडिया में जो सबसे बड़ा पार्टनर है हमारा वो जर्मनी ही है। महाराष्ट्र में इस समय दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट बनाया जा रहा है धुले में, वो पूरे का पूरा जो है हम लोग जर्मनी की हेल्प से बना रहे हैं। तो हम बहुत ही एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और आने वाले समय में सिर्फ क्लाइमेट चेंज ही नहीं बल्कि डिफेंस और दूसरी टेक्नोलॉजी में भी हम लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं, ठीक है। और जब से एंजल मर्कल जो वहाँ से गई हैं, जो नए वहाँ के प्रेसिडेंट जो प्रीमियर आए हैं, वो तो काफ़ी ज़्यादा इंडिया को लेके you know काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली हैं, एक वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट रोल है। <clears throat> खैर, तो ये था पूरे का पूरा मामला। अगर आपको कंक्लूजन लिखना है तो बना बनाया कंक्लूजन जो है यहाँ पे लिखा हुआ है। As India celebrates 75% of independence, the visit sends a signal of friendship and cooperation. We are setting sail for the powerful partnership in the calm waters and heavy seas alike, and hopefully we will exceed your expectations every once in a while. देखिए कितना अच्छा कंक्लूजन यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसी को थोड़ा घुमा फिरा के रिफ्रेज करके आप अपने आंसर्स के अंदर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये तो न्यूज़ कोई खास नहीं है, छोड़ सकते हो। देखिए, two states plan to revive Saraswati river. Haryana और हिमाचल प्रदेश सरस्वती रिवर को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। अरे भैया, जो खुद हमारे पास रिवर्स हैं उनको तो आप संभाल नहीं पा रहे हो, उनको तो आपने इतना पोल्यूटेड कर रखा है। जो बेचारी रिवर डिसअपियर हो गई है उसको दोबारा से खोज के उसको पोल्यूट करने की चीज़ें बातें हो रही हैं, है ना। तो थोड़ा सा आपके जो रिसोर्सेज हैं कहाँ पे उसको खर्च करना है वो भी थोड़ी प्रायोरिटी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। आप सरस्वती को खोज लोगे, वो एक आपका कल्चरल सिग्निफिकेंस डेफिनेटली है, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि भैया हम लोग उसको भी पोल्यूट करे बिना नहीं रहेंगे। तो सरस्वती माता है वो आपको जो है आशीर्वाद तो नहीं देंगी, इवन उल्टा आपको गाली जरूर देंगी कि उसको जो डिसअपियर्ड थी उसको आपने जो है पोल्यूट कर दिया। खैर, यही था आज का newspaper analysis. I hope आपको ठीक ठाक लगा होगा। वीडियो को लाइक वगैरह किया करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you very much, all the best and जय हिंद।